GANWAPI MASJED के वुजू मामले में सीजेआई की बेंच का अहम फैसला। ईद मुबारक के मौके पर क्या आया फैसला? सुप्रीम कोर्ट में GANWAPI MASJED के वुजू के लिए पानी की व्यवस्था वाली याचिका का निपटारा कर दिया है। इस याचिका पर सीजेआई चंद्रचूड़ और पीएस नरसिम्हा की बेंच सुनवाई कर रही थी। ईद मुबारक से ठीक एक दिन पहले इस बेंच ने जो फैसला दिया है, उससे यहाँ नमाज पढ़ने वालों के चेहरे पर खुशी जरूर ला दी है। अगर ये कहा जाए कि ये फैसला ईद के तोहफे से कम नहीं है तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि सीजेआई की बेंच ने वुजू के लिए पानी की व्यवस्था करने का फैसला सुनाया है। इस मामले में सीजेआई की बेंच ने कहा कि हम भारत के सॉलिसिटर जनरल का बयान दर्ज करते हैं कि वुजू करने को सुविधाजनक बनाने के लिए कलेक्टर या जिला मजिस्ट्रेट ये तय करेंगे कि पर्याप्त संख्या में टब।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह समेत है, आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल के बहरहाल ये देखा आपने एक मिनट तीस सेकंड का, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह भारत के हर मुसलमान का दिल बाग बाग हो गया। उसकी वजह अल्हम्दुलिल्लाह ये रमज़ान अल करीम, ये बरकतों वाला महीना हमेशा मुसलमानों को और दुनिया में जो सेकुलर सोच रखते हैं, अच्छी सोच रखते हैं, हमेशा उनको कुछ ना कुछ देकर गया है। लेकिन अब के ख़ास कर इस बरकत वाले महीने में ज़्यादातर अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो परेशान हाल थे मुसलमान, जो अज़ियतें दी जा रही थी मुसलमानों को, जो ज़्यादती की जा रही थी मुसलमानों के साथ, ख़ासकर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीक़े से जो फ़ैसले किया था, उन सारों चीज़ों के बीच में ये काम बड़ा ज़बरदस्त हुआ, क्योंकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के तीन नए जजा हैं जो कि एक दयानतदारी और एक ईमानदारी से काम कर रहे हैं और हमें जो मुसलमानों के साथ जो नाइंसाफ़ी हुई है उसके ऊपर सही फैसले कर रहे हैं और उन फाइलों को भी ओपन कर रहे हैं जो गलत फैसलों से बंद कर दिए थे, गलत जजमेंट दे के, वो भी ओपन हो रहे हैं। बहरहाल के मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों को ये खुशखबरी ये सुना दूं, बेहतरीन ईद का नायाब तोहफ़ा मिला है, ईद उल फितर का वो मिला है। GANWAPI MASJED का मालूम है एक टाइम से वज़ू खाना बंद था, क्योंकि उधर एक पानी के फुव्वारे को शिवलिंग का पाइप है, शिवलिंग है बोल के बड़े वो करे थे ये लोग। खैर वैसे पैपा बहुत लगी हुई है रोडों पे भी हर जगह वही बोले तो कैसा होने वाला है। बहरहाल उसकी जांच पड़ताल चल रही थी, जितना हो सकता गंदगी फैला ये लोग, नए नए बातें करे ये लोग, मजाक तो है ही ये लोग और मजाक बना लिए। लेकिन इन सारे चीज़ों के बीच सीजेआई जो जिम्मेदारी दी गई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, एक कमेटी तश्कील दी गई थी जिसका नाम रखा गया था सीजेआई। उन्होंने इस मुबारक और मुक़द्दस महीने के जाते ही ईद का नायाब तोहफ़ा, ईद का बेहतरीन तोहफ़ा अल्लाह सुबहान तआला उनके दिलों में डाला और बेहतरीन तोहफ़े के तौर पर वज़ू करने की इजाज़त दे दी गई और वह साफ़ सफाई करने की भी इजाज़त दे दी गई। वहाँ पे पानी फिर से भरने की फुवारे में, फुवारे के ज़रिए पानी भरकर वहाँ पे वज़ू करने की इजाज़त दे दी गई। ये जैसे ही इजाज़त मिली, इन कटलों को, इन लंडुओं को, इन गंदी सोच रखने वाले हराम खोरों की एक ना चली। अब इन्हों ये सोचने पे मजबूर हो गए कि इनको ए, जो गंद ये लोग मचाते हैं, कौन सी भी ऐसी चीज़ में ये लोग ना सुरखुरू हुए ना कामयाब हुए। उसके बावजूद ये गंदगी बर्पा करना, गंदगी फैलाना इनका मकसद है। और यकीन मानिए मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये लोग जितना गंदगी मचाए, जितनी अनदेखी करे, जितनी ज़्यादती करे, हर चीज़ में इन्हों नाकाम हुए, हर चीज़ में इन्हों जिल्लत उठाए। लेकिन ये है ही पैदाइशी बेशरम, इनको इस इज्जत से या रुसवा होने से क्या लेना देना। इनका काम है गंद फैलाना, गंद मचाना, चार व्यूज बटोरना, इसके अलावा कोई तीसरा काम नहीं करते ये लोग। लेकिन आप लोगों को ये बता दूं मैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह GANWAPI MASJED का इतनी मुश्किल में थे मुसलमान हमारे, जो कारोबार, ये मस्जिद भी ऐसी थी GANWAPI MASJED, पूरे मार्केट के बीच में, यानी चौ तरफ से। और हम यहाँ तक कि आप लोगों को ये भी बता दूं, यौमुल जुम्मे के दिन 25 से 30 हजार आदमी जमा होते थे उधर, जहां पे वजू करने की वो नहीं थी। लेकिन ये, ये हराम खोर साले ये सोचते रहे जिस तरीके से ज्यादती करे थे इन्हों बाबरी मस्जिद के लिए, बाबरी मस्जिद के लिए बाबरी मस्जिद को शहीद करे थे, वैसे ही ये GANWAPI MASJED दूसरा इनका निशाना था, दूसरा निशाना था। लेकिन इनकी एक भी नहीं चलने दिए हमारे ये सीजेआई के जिम्मेदारों ने भी।
बेहतरीन काम किया, बेहतरीन फैसला किया और वो वज़ू करने के लिए ओपन कर दिया और सख्त हिदायत दे दी कि वो साफ़ सफ़ाई कराओ, साफ़ सफ़ाई करा के इनके हैंड ओवर करो मस्जिद कमेटी के, ताकि वहाँ पे वो लोग पानी भरे वो फुवारे से दोबारा और वहाँ पे वज़ू कर सके। यानी इससे खुशी की बात, इससे बड़ी बात मुसलमानों के लिए और क्या हो सकती? क्योंकि हमारी खुशी तो जब डबल हो जाती है, जब इनको रुसवा होते हैं ये लोग, जब ये पाखंडी जलील होते हैं, क्योंकि गंद फैलाना, गंद बर्पा करना, गंदगी जितना हो सकता है, क्योंकि ये लोग नस्ली गंदी है ना भाई, ये पैदावारी गंदी है ना इनकी, इनके पास कोई अच्छी चीज़ नहीं, हक के नहीं धोते भाई ये लोग, हक के नहीं धोते वैसे उड़ जाते, आप लोगों को अच्छी तरह पता है, आप लोगों को अच्छी तरह मालूम है, ये मैं बोलने की या बताने की भी ज़रूरत नहीं है, इन्हों आदत से मजबूर है, उसके बावजूद हमको नाम रखने जाते, जबकि दुनिया का सबसे पाक व साफ मज़हब इस्लाम है, लेकिन इस्लाम को गुमराह करना, इस्लाम को बदनाम करना, इस्लाम के खिलाफ बोलना इनका अवलन मकसद है। लेकिन इससे इन्हों हमेशा जलील भी हुए, रुसवा भी हुए, ये पाखंडी इनकी कुछ भी नहीं चलती। लेकिन मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये एक हमारे लिए बहुत बड़ी खबर है। हम खासकर भारत के मुसलमान और ख़ासकर यूपी के मुसलमानों के लिए, क्योंकि GANWAPI MASJED बाबरी मस्जिद के बाद दूसरी ऐसी सबसे बड़ी मस्जिद है जहाँ पर इतने हज़ार आदमी और इतनी पुरानी मस्जिद है हमारी, इतनी जानशीन मस्जिद है। यानी हर मस्जिद ही जानशीन होती है क्योंकि वो अल्लाह का घर होता है, चाहे वो एक दीवार पे रहे, एक मीनार पे रहे, या दो मीनार पे रहे, या चार मीनार पे रहे, चार मीनार पे रहे, वही अल्लाह का घर है, पाक जगह है वो। इंशाअल्लाह उसकी इज्जत करना, वहाँ पे नमाज पढ़ना, ये हमारा अव्वलन फ़र्ज़ है मुसलमान होने के नाते। बहरहाल ये हमारी ये ईद इतनी कामयाब हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, इतने तोहफे मिले हैं हमको। और आप लोगों को दूसरी बड़ी खबर भी सुनाऊंगा इंशाअल्लाह, जो सन्यासी डोगले चिंदी चोर बौने को जिस तरीके से सीबीआई ने पकड़ने से पहले जो अपने आप को जो ऑफिस चले गया, उसने उससे जो पूछताछ चली वो भी आप लोगों को बताऊंगा इंशाअल्लाह। बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, आप लोग ऐसे ही नमाजें करते पढ़ते रहो और ऐसे ही दुआएं करते रहो, उस अल्लाह को राज़ी रखो। इन पाखंडियों की, इन नस्ल हरामों की, इन चिंदी चोरों की कोई औकात नहीं है, ना कल थी ना आज है ना कभी रहेगी इंशाअल्लाह ताला।
बहरहाल यह हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है, जिसके हिस्सेदार आप लोग भी हैं इस कामयाबी के, क्योंकि आप लोगों ने जिस तरीके से दुआओं का अहतमाम किया, जो गिड़गिड़ा के अल्लाह सुबहाना ताला से जो दुआएं की है, अल्लाह सुबहाना ताला ने आप लोगों की दुआओं को कबूल फरमाए, आप लोगों की इबादतों को, आप लोगों के नमाज़ों को, आप लोगों के रोज़ों को कबूल फरमाए। इसलिए इतना बड़ा फ़ैसला ये हमारे हक़ में आया, जो कि मैं बाजू में वीडियो भी रखा, जो आप लोगों की सुनकर तबीयत बाग बाग हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं तो ये कहूँगा कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, ऐसे ही हमको ऐसे हर चीज़ में कामयाबी और कामरानी से नवाजे। और इनको ये पैदाइशी ज़ालिम है, इनको ऐसे ही जलील होने दे, ऐसे ही रुसवा होने दे, ऐसे ही इनको बेइज्जत करते रहे अल्लाह सुबहाना ताला, जिसमें हमको बड़ी खुशी महसूस होगी। बहरल कैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए। लेकिन एक चीज़ आप लोगों को बराबर कहूँगा, आप लोग नमाज़ें मिस मत करो, नमाज़ें ऐसे ही जारी रखेंगे तो यकीन मानिए हर चीज़ में कामयाबी आपके क़दम चूमेगी, दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी। अपने संभाल लो, किसी के साथ जुल्म मत करो, किसी के साथ ज़्यादती मत करो, अपने से छोटों का भी एहतराम करो, अपने से कमज़ोरों कमज़ोर का भी एहतराम करो, और ख़ासकर अपने ख़ानदान में कुछ गरीब गुरबा है तो उनकी मदद करो, सबको लेके चलो, यही ज़िंदगी है मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों। बहरहाल अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखो। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह हफ़्ज़कुम इंशाअल्लाह, अल्लाह अपने हफ़्ज़ अमान में रखे और अल्लाह ऐसे ही हमको कामयाबी वो कामरानी से नवाजते रहे, परवरदिगार ऐसे ही हदिये हमको मिलते रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।